Hello dear future doctors, engineers and my IAS PCS, कैसे हैं आप लोग? आशा है कि आप फिट होंगे, फाइन होंगे और मजेदार भी होंगे। आज आप सोच रहे होंगे आज अंकित सर क्या लेके आ गए हैं आपके लिए। भैया थंबनेल पे तो लिखा हुआ Arihant CBSE 10th term 2, मतलब मैं अरिहंत बुक के टर्म 2 के लिए पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट के एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेके आए हैं। तो आज हमें इन क्वेश्चंस को फोड़ना ही फोड़ना है। अब इन क्वेश्चंस को फोड़ने के लिए अब आप क्या करेंगे, ठीक है, तो आपको सबसे पहले तो मेरे साथ आपको लास्ट तक वीडियो में बना होना होगा, ठीक है। और वीडियो में बने होने के बाद लास्ट तक आप बहुत कुछ सीखेंगे। और जब भी मैं अरिहंत का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊं तो आपको क्या करना होगा, वहां पे वीडियो को पॉज करना होगा, खुद से देखना होगा। आप जब क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे खुद से तब आपको और ही मजा आएगा। आपको लगेगा कि हाँ मैं कुछ तारों के शहर में आ गया हूं। तो इसी के साथ मैं आपको बताऊं, यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है, मजा आता है, तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो के खत्म होने के बाद अंत में आप कमेंट अपना जरूर दें। और यदि आप इस चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत कुछ आपके साथ, आपके लिए बहुत कुछ आने वाला है। तो चलो भैया चलते हैं, हम स्टार्ट करते हैं अपना पहला बहुत ही most important question Arihant book का। तो देखो भैया यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन आ गया धुआंधार, जहां पे लिखा हुआ है simple, up to which element the law of octaves was found to be applicable. मतलब आपको क्या क्या एप्लीकेबल है, मतलब कहां तक आपका लॉ ऑफ ऑक्टेव्स था, जिन जिसको बताया था न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स में उन्होंने बताया था, ठीक है, वो कहां तक वैलिड है, ये क्वेश्चन आया था। तो देखो मैं आपको बता दूं, ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, मैं आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी लेके आया हूं आपके लिए, तो दोनों मिक्सअप है, मतलब सिंपल हाइब्रिड है। क्या हाइब्रिड, ठीक है, किसका, सिंपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का और सब्जेक्टिव क्वेश्चन का। तो चलो इसका आंसर देखते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स क्या होता था। आपने गाना सुना होगा सारे गम प ध नी सा, सुने हो, है ना। हमारी तो आवाज अच्छी नहीं है, तो हम क्या अच्छे तो अच्छा हम ही गा लेंगे, है ना। तो देखो सारे गामा पा धा नी सा, तो आपने फर्स्ट एलिमेंट और एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज क्या होती थी, सिमिलर होती थी। और जिन्होंने अरेंज किया था म्यूजिकल ऑर्डर में, वो इन्होंने सिंपल इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के ऑर्डर में किया था। तो ये जो वैलिड थे, यदि मैं बात करूं नॉट वैलिड थे सिंपल, तो कहां तक वैलिड थे, अप टू कैल्शियम तक।
अप टू कैल्शियम तक ही वैलिड थे, मतलब 20 एटॉमिक नंबर तक, है ना। या मैं बोलूं ये हायर एटॉमिक मास के लिए क्या नहीं थे, वैलिड नहीं थे, फेल हो गए थे। तो सिंपल आंसर हो गया इसका बी आंसर, क्या हो गया, कैल्शियम। तो आप लोगों ने भी बी लगाया हुआ है ना, बढ़िया से बताओ भैया, है ना, है ना, बोलो बोलो, है ना, है ना, बोलो बोलो। चलो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन को पेश किया जाए मेरे बच्चों के लिए। तो दूसरा क्वेश्चन धुआंधार ये आ गया, क्या बोल रहा देखो समझो, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत आते हैं बोर्ड में, बहुत सारे। Element with code letter Q and R occupy the position shown in the outline of the periodic table. ठीक है, आपको क्यू दे दिया और आपको आर दे दिया। ठीक है, अब सबसे पहले हम इसके ग्रुप नंबर लेंगे, इसको ग्रुप नंबर 1 होगा, इसका 2 होगा, इसका 3 4 5 6 7 8 9 10, है ना, इसका 18 होगा, इसका 17, इसका 16, इसका 15। ये मैंने ग्रुप नंबर लिख दिए periodic table में। ठीक है, अब आपको पता है यदि सिंपल आपको ग्रुप नंबर दे दिए जाएं, ठीक है, ग्रुप नंबर दे दिए जाएं तो आप कैसे निकालते हैं, देखना बैलेंस इलेक्ट्रॉन कैसे निकालते हैं। यदि मान लो सिंपल 3 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, 3 और मोर देन 3 इलेक्ट्रॉन, 3 और मोर देन 3 इलेक्ट्रॉन होंगे बैलेंस सेल में, तब क्या होगा, तब आप निकालते हैं 10 प्लस बैलेंस इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अब 10 प्लस बैलेंस इलेक्ट्रॉन करोगे तो क्या करोगे बोलो, यहाँ पे ग्रुप नंबर कितना है, ग्रुप नंबर यहाँ पे 15 है, ये कितना हो गया 10 प्लस बैलेंस इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो यहाँ पे बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना आ गया, जो आर के आपके बैलेंस इलेक्ट्रॉन 15 माइनस 10 5 आ गए बैलेंस इलेक्ट्रॉन, सिंपल। ठीक है, ये आ गए 5 आर के। जैसे मान लो यहाँ पे आपके बैलेंसी की हम बात करें तो 1 से 4 के बीच में इलेक्ट्रॉन है बैलेंस सेल में, तो उसकी बैलेंसी वही रहती है। ठीक है, एक, एक बैलेंस इलेक्ट्रॉन है, एक तो बैलेंसी एक, दो इलेक्ट्रॉन है तो दो, तीन होंगे तो तीन, चार होंगे तो चार। यदि पाँच से पाँच या पाँच से ज़्यादा होंगे तब बैलेंसी कैसे निकालेंगे, तब आप बैलेंसी निकालते हैं 8 माइनस बैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो देखो 5 इलेक्ट्रॉन थे यहाँ पे बैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो कितना हो जाएगा 8 माइनस 5, 3 बैलेंसी हो जाएगा, सिंपल। ठीक है, अब देखो, अब हम क्यू की बात करें तो क्यू का क्या है, देखो यदि मैं क्यू की बात करता हूं तो आप यहां पे यदि ग्रुप नंबर लिखेंगे क्यू का तो कितना है, 2 है। आपको तो बैलेंस सेल में यदि एक या दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो बैलेंस उसके ग्रुप नंबर भी यही होता है, तो ग्रुप नंबर इसका 2 है तो उसकी बैलेंस इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे, 2 ही होंगे। तो बैलेंसी भी इसकी क्या होगी, 1 से 4 के बीच में इलेक्ट्रॉन यदि रहते हैं तो सेम ही होती बैलेंसी, बैलेंसी भी 2 होगी। तो अब हम क्या करेंगे, सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, जो तेरा हाल है वो मेरा हाल है, ये क्यू हो गया, ये आर हो गया, और क्यू की बैलेंसी कितनी है, 3, ठीक है, सॉरी क्यू की वैलेंसी है दो, आर की वैलेंसी है तीन। अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो क्या हो जाएगा, सिंपल आपका Q three R two answer हो जाएगा। ठीक है, तो ये आंसर हो गया क्यू थ्री आर टू, इसका इज द करेक्ट आंसर हो गया। आई होप आपको यहाँ तक बातें क्लियर हो गई होंगी। तो ये आपका आंसर डी आ गया और मेरा भी आंसर डी आ गया। तो क्यों बच्चा बाड़ी, मजा आया? तो अब हम बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दो कितना धुआंधार क्वेश्चन और कितना मजेदार क्वेश्चन है, ध्यान समझिएगा। यहाँ पे लिखा हुआ which of the following statement is incorrect for atomic size. ठीक है, अब देखो स्टेटमेंट बोल रहा है इनकरेक्ट है एटॉमिक साइज के लिए, तो ध्यान समझना, आप एक बात ध्यान रखना, आप जब टॉप टू बॉटम आते हैं periodic table में तो साइज क्या होता है बोलो, साइज इंक्रीज करता है। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होती हैं। और आपको पता है सिंपल, जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हैं, कहां जाते हैं, लेफ्ट टू राइट पीरियड में, तो क्या होता है, तब आपका सिंपल साइज डिक्रीज करता है। क्यों डिक्रीज करता है? क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज आपका इंक्रीज करता है, सिंपल। तो अट्रैक्शन बढ़ता है तो साइज कम होता जाता है। ठीक है, अब देखो यहां पे लिखा हुआ है सिंपल, लिखा हुआ atomic size of boron, atomic size of boron and beryllium. ठीक है, तो ये बोला एटॉमिक साइज का जो बोरोन का वो ज्यादा है बेरिलियम से। देखो आपका बेरिलियम पहले आता है, बोरोन बाद, बाद में आता है, एक ही पीरियड के हैं। आपको इसका एटॉमिक नंबर याद हो तो बोरोन, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर कितना है, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर चार है और बोरोन का पांच है। इसका इलेक्ट्रॉनिक टू कॉमा टू और ये हो गया सिंपल टू कॉमा थ्री, यही होगा। ठीक है, अब आपको सेम पीरियड के हैं, तो आप पीरियड में जब जा रहे हो लेफ्ट टू राइट जाते हो तो साइज क्या होता है, कम होता है, है ना। लेकिन यहाँ पे तो ये उल्टा दे रहा है, यहाँ पे दे रहा है बोरोन का साइज क्या होगा, ज्यादा होगा, बोरोन का साइज क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। ठीक है, मतलब बेरिलियम का साइज ज्यादा होना चाहिए, सिंपल, किससे, बोरोन से। तो यहाँ पे एक बात देखें तो यही बात गलत लिखी हुई है, यहाँ उल्टा लिखा हुआ है, तो आंसर क्या हो गया सिंपल, आपका आंसर ए हो गया। दूसरी बात बिल्कुल सही है, ठीक है। तीसरी बात एटॉमिक साइज ऑफ नाइट्रोजन और ऑक्सीजन बिल्कुल सही है, ठीक है, और एटॉमिक साइज ऑफ कार्बन और नाइट्रोजन ये बात भी सही है, क्योंकि सब पीरियड है और जब पीरियड में लिखा हुआ है तो लेफ्ट टू राइट जाओगे तो साइज डिक्रीज होता है, याद रखना। ठीक है, यही सेम लॉजिक लग रहा था। तो आंसर क्या है, जो रॉन्ग स्टेटमेंट था वो रॉन्ग स्टेटमेंट आपका सिंपल ए वाला था। तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था और बहुत ही धमाकेदार। देखो बच्चा बाटी, यदि आपने इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया तो मुझे नहीं लगता चैप्टर आपका कुछ बचेगा, आपका पूरा का पूरा चैप्टर क्या हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, सिंपल सी बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोला, ध्यान समझिएगा, फिर से आ गया, किसका ऑर्डर आ गया, Which of the following gives the correct increasing order of the atomic radii of oxygen, fluorine and nitrogen. ठीक है, सबसे पहले हम फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर नंबर लिखते हैं nine eight nine eight seven. तो यहाँ पे नाइन है तो क्या हुआ, दो कॉमा सात, यहाँ पे दो कॉमा छः और यहाँ पे दो कॉमा पाँच। तो अब ध्यान समझना, तो जैसे हमने क्या किया यहाँ पे दो कॉमा सात किया, देखो अब आप देखेंगे यहाँ पे सेम पीरियड के हो गए, number of electron filled shell, number of electron filled by shell, ठीक है ना। देखो दो दो दो, सबका पीरियड नंबर कितना है, दो है। अब आप नोटिस करेंगे सेम पीरियड के हैं, मतलब आप देखेंगे तो फ्लोरीन बाद में आएगा, उससे पहले ऑक्सीजन, उससे पहले नाइट्रोजन, यही होगा, ठीक है। इस तरीके से अब आपको पता है लेफ्ट टू राइट जाते हो तो साइज क्या होता है, डिक्रीज करता है, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करता है। और आपको पता है यहाँ पे साइज क्या हुआ है, बोलो, आप लेफ्ट टू राइट जाते हो तब साइज डिक्रीज करता है, लेकिन आप राइट टू लेफ्ट आएंगे तब साइज क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो अब आप नोटिस करेंगे सिंपल, तो यहाँ पे क्या होगा, सबसे ज्यादा जो साइज होगा फ्लोरीन से ज्यादा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से ज्यादा नाइट्रोजन, ये ऑर्डर हो जाएगा। तो हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में बताना था, तो आंसर क्या हो गया बच्चा, सिंपल आंसर डी हो गया। इस बात को ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है, बहुत अच्छे तरीके से। तो आई होप आप इस बात को समझ पा रहे होंगे। तो चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पे लिखा हुआ है सिंपल मैच द फॉलोइंग है, और आपको यहाँ पे ग्रुप नंबर, कॉलम नंबर दे दिया, कॉलम दे दिया ए, और ग्रुप नंबर निकालना है, ठीक है। आपको एलिमेंट का नाम दे दिया। अब आपको सिंपल एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। अब ध्यान समझना, यदि हम करेंगे इसको तो देखो जैसे बेरिलियम है, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर चार होता है, दो कॉमा दो। अब आपको यदि याद हो ग्रुप नंबर निकालने के लिए एक बात कि यदि मान लो बैलेंस इलेक्ट्रॉन में एक और दो इलेक्ट्रॉन रहते हैं, कितने रहते हैं, एक और दो इलेक्ट्रॉन, एक और दो इलेक्ट्रॉन, तब उसका जो ग्रुप नंबर होता है वो वही होता है, ग्रुप नंबर सेम होता है। लेकिन यदि मान लो आपका क्या बैलेंस इलेक्ट्रॉन में तीन और तीन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, बैलेंस, बैलेंस सेल में, बैलेंस सेल में आपके क्या है, तीन या तीन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन, थ्री और मोर देन थ्री इलेक्ट्रॉन, तब क्या होगा, तब आप सिंपल यहाँ पे जो बैलेंसी निकालेंगे, सॉरी बैलेंसी ग्रुप नंबर जब आप निकालेंगे तो ग्रुप नंबर निकालते हैं आप टेन प्लस बैलेंस इलेक्ट्रॉन करके। इस बात को ध्यान रख लेना, सिंपल। इस फंडे से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। अब देखो आप ध्यान समझिएगा, यहाँ पे हमने क्या किया, ये है तो इसका जो बैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन कितने, दो हैं। जब एक या दो इलेक्ट्रॉन होगा तो बैलेंसी क्या होगी, सेम ही होगी। तो बैलेंसी, सॉरी बैलेंसी क्यों, ग्रुप नंबर, ग्रुप नंबर इसका क्या होगा, दो ही होगा, टू होगा। इस बात को ध्यान रखना, सिंपल। अब देखो आपको सिंपल, तो दो है तो पहले का क्या होगा, ए का थर्ड, तो मैं लिखता जाता हूं ए का आपका आ गया थर्ड वाला। अब फ्लोरीन आया तो फ्लोरीन का क्या होगा, एटॉमिक नंबर नाइन होता है, दो कॉमा सात, तो ग्रुप नंबर क्या होगा, देखो अब तीन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है तो ग्रुप नंबर हो जाएगा simple ten plus valence electron seven, seventeen हो गया, ठीक है। अब देखो तो ग्रुप नंबर यहां भी क्या हो गया, सेवनटीन। अब मैं फॉस्फोरस की बात कर रहा हूं तो देखो फॉस्फोरस का क्या होगा, मतलब आपका जो बी का आ रहा है वो सिंपल फर्स्ट आ रहा है। अब हम सी निकाल रहे हैं तो देखो फॉस्फोरस का एटॉमिक नंबर होता है सिंपल आपका फिफ्टीन, ठीक है। तो अब क्या होगा, दो कॉमा आठ कॉमा पांच, ये भी तीन से ज्यादा है। तो आप देखो बैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, पांच, तो ग्रुप नंबर कैसे निकालोगे, टेन प्लस फाइव सिंपल आपका फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखो आर्गन, आर्गन का क्या होता है, एटॉमिक नंबर एटीन, तो सिंपल एटीन होता है, तो क्या हो जाएगा दो आठ आठ, तो ग्रुप नंबर इसका कितना हो जाएगा, टेन प्लस एट, एटीन हो गया ग्रुप नंबर, तो ग्रुप नंबर इसका क्या होगा एटीन। तो डी का क्या है, फोर्थ है, और सिंपल सी का क्या है, सी का आपका है सिंपल सेकंड वाला। तो देख लो यहाँ पे ए का थर्ड, बी का फर्स्ट, सी का सेकंड और डी का फोर्थ। तो आंसर क्या हो गया, सिंपल आंसर आपका ए ही हो गया, ठीक है। आपका और कहीं भी थर्ड आंसर नहीं दिया है ऑप्शन में ए वाले में, तो आंसर नहीं होगा, तो आंसर क्या होगा, ए हो गया। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। यदि क्लियर नहीं है तो वीडियो को बार बार देखिए, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, लेकिन टेंशन नहीं लेना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बढ़िया धमाकेदार मजेदार क्वेश्चन पे। जैसे मान लो आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है, तो देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स की मैं बात कर रहा हूं, तो देखो The position of four element A B C and D, आपको चार एलिमेंट दे दिए, ए periodic table है, B C D, modern periodic table are shown below. अब लिखा है the element which is most likely to form a basic oxide, ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो आपका क्या बनाएगा, बेसिक ऑक्साइड बनाएगा। तो देखो ये होती है आपकी सिंपल ग्रुप वन और ग्रुप टू की क्या होती हैं, बोलो मेटल्स होती हैं। यदि मैं बात करूं ग्रुप टू की मेटल्स जो होती हैं वो हमेशा क्या बनाती है, बेसिक ऑक्साइड का फॉर्मेशन करती हैं। तो यहाँ पे यदि हम बात करें तो देखो आपको पता है लेफ्ट टू राइट जाते हो, देखो लेफ्ट टू राइट जाते हो नॉन मेटालिक करेक्टर बढ़ता है, तो आपका ये लेफ्ट टू राइट जाने पे आपका एसिडिक करेक्टर भी बढ़ता है। और आप सिंपल जब आप पी, आप जब ग्रुप में आते हैं, ग्रुप में मैं बात करूं तो यदि मैं बात करूं यहाँ पे टॉप टू बॉटम आने पे मेटालिक करेक्टर क्या होता है, इंक्रीज होता है, मेटालिक करेक्टर इंक्रीज होता है। और ये जनरली क्या बनाते हैं, ये जनरली आपके बेसिक ऑक्साइड बनाते हैं। तो ध्यान समझना, अब ए है, ये क्या आपकी मेटल है, तो ये कैसा बनाएगा, ये आपका सिंपल बेसिक ऑक्साइड बनाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, सी आंसर हो जाएगा। सिंपल, ना तो बी बनाएगा, ना सी बनाएगा, ना डी बनाएगा, तो सिंपल ए जो होगा वो आपका बेसिक ऑक्साइड बना देगा। तो I hope आपको ये बात भी क्लियर हो रही होगी। चलो नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, बहुत ध्यान समझना। अब यहां पे लिखा हुआ है सबसे अच्छा, the most electropositive element is, यहां पे कौन सा एलिमेंट इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है। तो देखो एक बात ध्यान रखना, जब भी आप पीरियड में जाते हैं लेफ्ट टू राइट तो आपका इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर डिक्रीज होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज होती है। अब बच्चा सो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, ध्यान समझना, टेंडेंसी टू अट्रैक्ट इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी। जैसे आप हैं, आपके घर के बाहर कौन आ गया, मान लो आपके घर के बाहर कैटरीना कैफ आ गई, अरे हाय मन में लड्डू फूटे, तो तुरंत भागोगे उसको देखने के लिए, भागोगे तो वो क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, अट्रैक्ट कर पा रहे हैं, ठीक है। या फिर आप ऐसे समझ सकते हैं, जैसे मान लो आपको स्कूल में कोई अच्छा लगता होगा, ठीक है, तब भी क्या है बोलो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, आप वहां पर अट्रैक्ट हो रहे हो, सिंपल सी बात है। तो दीज आर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। अब आप जब भी ग्रुप में बात करते हैं, यदि मैं बात करूं सिंपल, तो ये तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी। अब आप टॉप टू बॉटम आएंगे तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर इंक्रीज होता है, तो यहां पे आप देखेंगे सबसे ज्यादा डी है, देखो सबसे ज्यादा क्या डी है सबसे नीचे, तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर क्या होगा, ज्यादा होगा, तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर सिंपल डी का होगा, तो आंसर क्या हो गया आपका, बी आंसर हो गया। तो I hope आप ये बात भी बहुत अच्छे से समझ पा रहे होंगे। तो चलो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन को पेश किया जाए। हमारा अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो कितना बढ़िया क्वेश्चन है, 2020 में ये सीबीएसई में भी पूछा गया था, स्टेट मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ, किसे हम मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ कहते हैं। देखो आपको भी पता है periodic table में डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट आए, जैसे आपके डोबेनियर साहब आए, न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव साहब आए, ठीक है, फिर आपके आए सिंपल मेंडलीफ साहब आए, फिर आपके मोजले साहब आए। जो आप आज जो करेंटली आप periodic table पढ़ते हो वो मोजले periodic table पढ़ते हो, मॉडर्न periodic table जैसे बोलते हो, ठीक है। अभी मैं बात करूं सिंपल मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ की, तो मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ की बात करूं, मेंडलीफ कैसे बोलेंगे, देखो सिंपल मेंडलीफ साहब ही was so genius, Mendeleev periodic law इसे बोलते हैं हम सिंपल। क्या होता है, इन्होंने क्या किया, जितनी भी प्रॉपर्टीज होंगी, प्रॉपर्टीज वो सारी की सारी डिपेंड करेंगी, डिपेंड्स अपॉन पीरियोडिक प्रॉपर्टी जो डिपेंड करेंगी, डिपेंड्स अपॉन किस पे करेंगी बोलो, वो करेंगी सिंपल एटॉमिक मास पे, ठीक है। इन्होंने भी एटॉमिक मास के बेसिस में क्या किया था, पीरियड, पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट को अरेंज किया था, इसीलिए तो फेल हो गए थे, है ना, ये बात ध्यान रखना। लेकिन ये बहुत जीनियस थे। यदि मैं एक सिंपल से इनकी बात बताऊं कुछ, तो जैसे इन्होंने बहुत सारे एलिमेंट को क्या कर दिया था बोलो, उसी टाइम बता दिया था कि ये एलिमेंट आपके डिस्कवर होंगे, उसके लिए उन्होंने जगह भी छोड़ दी थी अपनी periodic table में, ठीक है। उनकी कुछ एलिमेंट्स की इन्होंने प्रॉपर्टीज भी बता दी थी, ठीक है। तो ये बहुत अच्छे, मतलब इन्होंने बहुत सारी चीजें पहले ही डिक्टेट कर दी थी, इसीलिए ही बात जीनियस, बहुत ज्यादा जीनियस थे। तो ये सिंपल आपको मैंने सिंपल आपको थोड़ी सी बातें बताई मेंडलीफ पीरियोडिक लॉ के बारे में, कि क्या था, कैसे अरेंज किया, तो ये आपका लिखने को आता है। तो आई होप आपको यहाँ तक बातें बिल्कुल क्लियर हो रही होंगी। आ रहा है ना मना मजा, बोलो, मैं कहूँ मना नहीं भैया, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है पक्का वाला, सच्ची मुच्ची। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, धुआंधार। बहुत ध्यान समझिएगा इस क्वेश्चन को, ये भी 2020 में पूछा गया था और अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से समझना। यहां पे लिखा हुआ है if the letter R was use to represent any of the element, ठीक है, आपका आर एलिमेंट है उसको हम रिप्रेजेंट कर रहा है एक कोई भी एलिमेंट को in the group, then the hydride and oxide of carbon would respectively be represented as. देखो भैया, देखो कितना कंफ्यूज कर दिया, यहाँ पे आर बोल रहा है लेटर, लेकिन वो पूछ किसके लिए रहा है, कार्बन के बारे में पूछ रहा है। तो कार्बन का हमें हाइड्राइड बनाना है और सिंपल क्या बनाना है बोलो, और हमें सिंपल बनाना है ऑक्साइड। तो देखो यदि मैं कार्बन के हाइड्राइड की बात करता हूं तो देखो हाइड्रोजन ये बनाता सी एच फोर, ठीक है, ये रिप्रेजेंट किससे कर रहे हैं हम, आर से कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो सी एच फोर, या मैं इसको यहाँ पे लिखूँगा आर एच फोर। कैसे किया देखो समझो, आपको पता है कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है, चार, हाइड्रोजन की वन, आप जो तेरा हाल है वो मेरा हाल है, सिंपल आ गया आर एच फोर, ठीक है। अब देखो, अब आपको ऑक्साइड बताना है तो क्या होगा, सिंपल समझना, आर ऑक्सीजन, यहां पे इसका बैलेंस चार, इसका दो ऑक्सीजन का, ठीक है। आपको पता है ना वैलेंसी कैसे निकालोगे, पता है सिंपल, जब आपको याद हो वैलेंसी जब आप निकालते थे तो मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। यदि मान लो एक और दो बैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो उसकी वैलेंसी क्या रहती है, सेम रहती है, एक और दो ही वैलेंसी रहेगी। लेकिन यदि मान लो, ठीक है, अब यदि मान लो उसका ग्रुप की, अब मैं बात करूं यहाँ पे वैलेंसी की मैंने बात कर ली सिंपल सी, अब मैं बात करूं यदि मान लो दो से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, सॉरी यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गलत लिख दिया, एक दो ना करके एक दो तीन चार, चार तक लिख सकते हो आप, कहां से वन टू फोर तक, मतलब जब बैलेंस सेल में आपके सिंपल एक से चार के बीच में इलेक्ट्रॉन रहेंगे तो बैलेंस ही उसकी वही रहेगी। अब यदि मान लो क्या होगा, अब यदि मान लो आपकी बैलेंसी क्या हो जाए, बोलो, मान लो बैलेंसी अब निकालना चार से ज्यादा इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन होंगे तब कैसे निकालेंगे, तब आप कुछ नहीं करेंगे, सिंपल करेंगे एट माइनस बैलेंस इलेक्ट्रॉन, क्या करेंगे एट माइनस बैलेंस इलेक्ट्रॉन। जैसे मान लो ऑक्सीजन था यहाँ पे, ऑक्सीजन का मैं एटॉमिक नंबर पता है आठ है, दो कॉमा छह कर दिया, ठीक है। अब आपको बैलेंस ही निकालना है, आपको पता है चार से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है तो क्या हो जाएगा, एट माइनस सिक्स हो जाएगा, सिंपल टू हो गया, तो दो इसकी बैलेंस ही हो गई, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सिंपल, तो अब हमने क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, तो क्या बन गया यहाँ पे जो बनेगा आर फोर, सॉरी क्या बनेगा यहाँ पे आर टू ओ फोर। अब बच्चे यही कर देते हैं, लेकिन हमेशा याद रखना कभी भी आप फॉर्मूला ऑफ द कंपाउंड लगाते हैं, लिखते हैं, तो हमेशा आप सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखते हैं। किसमें लिखते हैं, सिंपलेस्ट फॉर्म में। तो यहाँ पे क्या आएगा, सिंपल आएगा आर दो से डिवाइड कर दो ओ टू, तो आर ओ टू आया और आर एच फोर आया, तो आंसर क्या हो गया इसका, सिंपल आंसर बी हो गया। तो आई होप आपको ये बात भी बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। बढ़िया क्वेश्चन था ये, मजेदार क्वेश्चन था, इस तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो ध्यान समझना, ये था आपका question, what were the limitations of Newlands law of octaves. Simple वो लिमिटेशंस पूछ रहा है न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स की। और आपको पता है यदि मैं न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स की बात करता हूं तो उन्होंने सिंपल म्यूजिकल ऑर्डर में एलिमेंट को अरेंज किया था, जहां पे उन्होंने बोला था फर्स्ट नोट और एट, फर्स्ट एलिमेंट और एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज क्या होंगी आपकी, सेम होंगी, ये बातें बोली थी। अब यदि हम बात करें, जैसे मैं पहला लिमिटेशन की बात करता हूं, ये सिर्फ वैलिड था जो अप टू कैल्शियम तक ही वैलिड था, सिंपल, ठीक है। मींस मैं यदि बोलूं सिर्फ लाइटर लाइटर मास वाले, एटॉमिक मास वालों के लिए ही क्या था, ये वैलिड था। ये हायर एटॉमिक मास वाले के लिए क्या नहीं था, वैलिड नहीं था। हायर एटॉमिक मास के लिए भैया ये साहब, ये लॉ क्या नहीं था इनका, वैलिड नहीं था। फिर हमने देखा सिंपल, देखो इन्होंने माना था कि सिर्फ और सिर्फ 56 एलिमेंट ही एडजस्ट करते हैं, ठीक है ना। लेकिन क्या होता था, लेकिन इसके बाद भी फ्यूचर में क्या हुए, सेवरल एलिमेंट क्या हुए, डिस्कवर हुए, तो उनके लिए ये लॉ क्या नहीं होता था, फिट नहीं बैठा। तो ये भी इनका क्या था, एक ड्रॉबैक था, सिंपल। आपको लिख, मिल, लिखा हुआ मिल जाएगा इसमें, सो डोंट वरी, ये यहाँ पे लिखा हुआ है Newlands assume that there were only 56 element exist, ठीक है। तो उनको भी क्या नहीं दे पाए, ये जगह नहीं दे पाए जो नए डिस्कवर एलिमेंट हुए, ठीक है। लेकिन आपको पता है 56 एलिमेंट नहीं है, काफी एलिमेंट है। आपने 113, अब तो शायद और भी डिस्कवर हो गए, ठीक है। तो ये चीज समझ गए। अब देखो, अब हम यदि बात करें यहाँ पे सिंपल नेक्स्ट लिखा हुआ है, in order to fit element into his table Newlands adjusted two element in the same slot and also put some unlike element under the same column. देखो सिंपल सी बात करो तो देखो यहाँ पे उन्होंने कुछ एलिमेंट को सेम स्लॉट में पुट कर दिया था, है ना। मतलब यदि हम बात करें जैसे कोबाल्ट निकल, है ना, को इन्होंने पुट कर दिया फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन वाले में, तो उनकी प्रॉपर्टीज तो बहुत डिफरेंट थी, तो ये भी क्या हो गया, इनका ड्रॉबैक हो गया। तो सिंपल इनकी ये ड्रॉबैक थे, ठीक है। पहला कौन सा था, ये हायर एटॉमिक मास के लिए वैलिड नहीं था, इन्होंने माना, इन्होंने दूसरा क्या था, इन्होंने माना कि सिर्फ 56 एलिमेंट ही एग्जिस्ट करते हैं नेचर में, है ना, लेकिन एलिमेंट तो बहुत सारे एग्जिस्ट करते हैं। फिर उन्होंने डिफरेंट, जैसे मान लो आपके एलिमेंट को एक ही कॉलम या एक ही सेम कॉलम में क्या कर दिया था उन्होंने, इसको पुट कर दिया था अनलाइक एलिमेंट को। सिंपल मैं बोलूं तो डिफरेंट प्रॉपर्टीज वाले एलिमेंट को। चलो ये बात तो आपको सिंपल क्लियर हो गई होगी, ये सिंपल न्यूलैंड साहब ने बता दिया। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर 11, बहुत ध्यान से समझिएगा। लिखा हुआ है यहाँ पे hydrogen occupies a unique position, क्या बनाता है, यूनिक पोजीशन बनाता है in modern periodic table, justify the statement. देखो हाइड्रोजन साहब की यदि मैं बात करूं तो ये दोगला इंसान है। कैसा है, दोगला इंसान। दोगला इंसान समझते हो, जो तुम्हारे मुंह पे तुम्हारे जैसी बोलेगा और दूसरे के मुंह पे दूसरे जैसी बोलेगा। तुम्हारी लाइफ में भी बहुत सारे ऐसे दोस्त होंगे, बहुत ऐसे सारे, बहुत सारे ऐसे आपके रिश्तेदार होंगे, बहुत सारे आपको जानने वाले होंगे। तो ऐसा ही हाइड्रोजन भी है, ये भी इसी तरीके से हाइड्रोजन की यूनिक पोजीशन डिसाइड ही नहीं कर पाए। कौन बोलो, ना तो मॉडर्न साहब कर पाए और ना ही आपके मेंडलीफ साहब कर पाए। क्यों नहीं कर पाए थे? सिंपल समय हाइड्रोजन जो होता था ये अपनी प्रॉपर्टीज को रिसेम्बलेंस करता था। किसके साथ? एक तो रखता था ये अल्कली मेटल के साथ, अल्कली मेटल समझते हो? बोलो, लिथियम, सोडियम, लीना के नाम बाबू, कल से फरार, रूबिडियम, सीजियम, ठीक है। अब देखो, और ये एक साथ और प्रॉपर्टी रिसेम्बलेंस रखता था सिंपल आपके हेलोजन फैमिली से। कौन सी फैमिली से? हेलोजन फैमिली, है ना। फिर कल बाहर आई आत्मा, बाहर आई आत्मा, ठीक है, ये हो गया सिंपल। ऐसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इनके साथ इनकी प्रॉपर्टीज क्या होती थी? मैच खाती थी हाइड्रोजन के साथ। तो भैया एक बात तो क्लियर होगी, अल्कली मेटल वाले कौन से थे? ग्रुप वन के साथ और ग्रुप सेवनटीन के साथ प्रॉपर्टीज मैच कर रहे थे, ग्रुप सेवनटीन। अब क्या हुआ इसके बाद, सिंपल ये बात तो मैंने लिख दी, ठीक है, सिंपल मैंने ये बात बता दी। अब आप देखेंगे तो यदि मैं बात करूं हाइड्रोजन के जो ऑक्साइड होता है, जैसे उसने एच टू ओ बनाया, वो कैसा होता है? न्यूट्रल होता है। कैसा होता है? न्यूट्रल, ठीक है। लेकिन और जो ऑक्साइड होते हैं, जैसे मान लो आपने सिंपल हेलोजन के ऑक्साइड देखे, ठीक है, आपने सिंपल इसके ऑक्साइड देखे, बेस के ऑक्साइड देखे, तो बेस के ऑक्साइड कैसे होते हैं? आपके बेसिक होते हैं। और आपने देखा होगा, जैसे मान लो आपने इसके ऑक्साइड, जैसे मान लो आपने देखा C L two O seven, कैसा होता है? एसिडिक ऑक्साइड होता है, ठीक है ना। तो इनके कैसे होंगे? एसिडिक ऑक्साइड होंगे। ये सिंपल क्या था? डिफरेंस था। ये चीज आप समझ पा रहे होंगे, लिखा हुआ अभी है, आप देखो इन सम प्रॉपर्टीज डिफर, डिफरेंट भी थी, कौन कौन सी? Hydrogen and halogen, the oxide of hydrogen H two O is neutral. लेकिन यदि बात करें अल्कली मेटल कैसे थे? ऑक्साइड बेसिक थे, ठीक है। अब देखो लिखा हुआ है, लेकिन हेलोजन के कैसे थे? आपके एसिडिक थे। ये मैंने आपको बात बता दी सिंपल। तो यहां भी आपको क्लियर हो गया होगा, मजा भी आ रहा होगा, आ रहा है ना, बढ़िया से, पक्का वाला, सच्ची मुच्ची आगे बढ़ा जाए। चलो भैया फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें तो लिखा हुआ है यहाँ पे list any two distinguish features between Mendeleev's periodic table and the modern periodic table. ठीक है भैया, आपको डिस्टिंग्विश करना है। तो सबसे पहला तो डेफिनेशन ही होती है। यदि हम बात करें सिंपल आपके मॉडर्न पीरियोडिक लॉ की, तो क्या होता है वो बोलो, वो होता है सिंपल जो प्रॉपर्टीज होती थी, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज जो कि डिपेंड करती थी, किस पे डिपेंड्स करती थी? Depends upon किस पे करेंगी बोलो? एटॉमिक नंबर पे, एटॉमिक नंबर पे, है ना। अब इन्होंने क्या किया था, यदि हम बात करें तो इन्होंने सिंपल क्या किया था, मोज सिंपल आपके मेंडलीफ साहब ने, तो मेंडलीफ साहब ने क्या किया, मेंडलीफ ये लिख दिया लीव्स। तो देखो मेंडलीफ साहब का क्या था लॉ, ये था सिंपल, जो पीरियोडिक प्रॉपर्टीज होंगी, periodic properties depends on, depends on किस पे डिपेंड करेंगे बोलो, वो करते हैं करेंगी सारी सारी एटॉमिक नंबर, किस पे, एटॉमिक मास पे। जो इन्होंने एलिमेंट को, जब इन्होंने एलिमेंट को मेंडलीफ साहब ने एलिमेंट को अरेंज किया तो इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के बेसिस पे अरेंज किया। इन्होंने कैसे किया, इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर के बेसिस पे अरेंज किया। यदि मैं बात करूं तो यहां भी यही लिखा हुआ है सिंपल। अब एक बात ध्यान रखना, मेंडलीफ की टेबल में क्या था, 8 ग्रुप थे और 6 पीरियड थे। आपको पता है ग्रुप कैसे बोला था, वर्टिकल कॉलम को क्या बोला था, ग्रुप बोला था, और हॉरिजॉन्टल रोज को क्या बोला था उन्होंने, सिंपल पीरियड बोला था। अब देखो, और this contains 18 group and 7 periods, तो ये बात तो क्लियर हो गया। सिंपल मॉडर्न periodic table में आपके 18 ग्रुप होते थे और 7 पीरियड होते थे, ठीक है, बोलो हाँ या ना, क्लियर। तो ये बातें तो आप क्लियर हो गई। अब मैं नेक्स्ट चल रहा हूं, यहां पे देखो, with the help of an example explain Dobereiner traits. तो देखो डोबेराइनर ट्रेट्स क्या था, ध्यान समझना, बहुत अच्छे समझना। तो डोबेराइनर ट्रेट्स की यदि मैं बात करता हूं तो देखो इन्होंने क्या किया, इन्होंने तीन तीन एलिमेंट के ग्रुप बनाए और इन्होंने कैसे अरेंज किया, इन्होंने अरेंज किया सिंपल, ध्यान समझना, इन्होंने अरेंज किया इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के बेसिस पे उन ग्रुप्स को। जैसे हमने एक ग्रुप उठा लिया एग्जाम्पल के लिए लिथियम, सोडियम, पोटेशियम। तो ट्रेट समझना, इनका ट्रेट क्या था, इन्होंने बोला फर्स्ट एलिमेंट और थर्ड एलिमेंट का हम क्या ले लें, एटॉमिक मास का अरिथमेटिक मीन ले लें, ठीक है। तो सिंपल वो मिडिल वाले एलिमेंट के एटॉमिक मास के बराबर आएगा, यही था सिंपल, यही आपने पढ़ा था। अब ध्यान से समझिएगा बच्चा, यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिथियम लिखा हुआ है, ठीक है, तो जो लिथियम का जो एटॉमिक नंबर होता है वो 7 होता है, हमें सोडियम का निकालना है एटॉमिक मास, और पोटेशियम कितना होता है 39 डिवाइड बाई 2, सिंपल कितना हो गया 46 बाई 2, मतलब 23 हो गया। क्या हो गया 23। तो यही हो गया, ये किसके एटॉमिक मास के बराबर है, सोडियम के एटॉमिक मास के बराबर है। आप कोई भी एग्जाम्पल, आप क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ले लो, आप कोई भी डिफरेंट ले लो, आपको यहाँ पे जब आप एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आपको क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन का सॉल्यूशन में क्या दिया हुआ, एग्जाम्पल दिया हुआ, तो आप कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, इट्स नॉट इशू, ये बड़ी डील नहीं है। तो आई होप आपको यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो रही होगी, मजा भी आ रहा होगा। हाँ सर आज तो तंदुरुस्ती है, है ना, याद है तंदुरुस्ती है वहां जहां लाइफ बॉय है वहां, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो देखो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टेट मॉडर्न पीरियोडिक लॉ। ये तो मैंने अभी हाल बताया था। मॉडर्न पीरियोडिक लॉ क्या था, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज थी जो डिपेंड करती थी सारी की सारी एटॉमिक नंबर पे, उसे ही हम क्या बोलते थे, उसे ही हम सिंपल मॉडर्न पीरियोडिक लॉ बोलते थे। ये बात तो आप क्लियर हो गई, ठीक है, बढ़िया से आराम से। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखो एक बात ध्यान रखना, जो प्रॉपर्टीज की मैं कहीं भी बात कर रहा हूं, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज की मतलब फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज की बात कर रहा हूं, ध्यान समझना कौन सी, फिजिकल और केमिकल। अब चलो, अब देखो आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन नंबर 13 आ गया, और कितना धमाकेदार क्वेश्चन, ध्यान समझना बच्चा बाड़ी, बड़ा ही मजेदार क्वेश्चन है। लिखा हुआ write the formula of the product when the element A atomic number 19 दिया हुआ है combined with the element B atomic number 17 दिया है। देखो वैसे तो मुझे पता है, यदि हम एटॉमिक नंबर आपका ए है, हमने ए मतलब क्या है आपका पोटेशियम है 19 है, और क्लोरीन आपका, ये आपका क्लोरीन है, एटॉमिक नंबर 17 है। यदि आपको याद है तब तो आप ऑटोमेटिक ही कर सकते हैं, ठीक है। आपका जो बी है वो क्या आपका क्लोरीन है, याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आपको एटॉमिक नंबर याद होने चाहिए। अब यदि हम बात करें यहाँ पे, सिंपल सी बात समझना, यदि हम लिखते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे write the formula of the product when the element A combine with the element B, ठीक है। तो आपका क्या बनेगा, यदि आप फॉर्मूला ऑफ द प्रोडक्ट बनाओगे, जब आपका क्या बनेगा, केसीएल बनेगा, सिंपल है ना, केसीएल बनेगा, या मैं बोलूं आपका एबी टाइप कंपाउंड बनेगा। आप ऐसे भी कर सकते हैं एबी से भी, गुस्सा तो नहीं करोगे, ठीक है। अब आपको पता है जब आपको पोटेशियम का एटॉमिक नंबर 19 दे दिया तो हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते 2 8 8 1, ठीक है, मतलब इसके आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, एक है वैसे देखा जाए, ठीक है। चलो, और यदि हम बात करें सिंपल क्या है आपका क्लोरीन, इसमें कितना है देखो 2 8 7 ये है, इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए है। तो होगा क्या, जब आप पोटेशियम के बनाओगे, पोटेशियम एक इलेक्ट्रॉन का लॉस कर देगा, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन का लॉस करेगा तो के प्लस आएगा चार्ज, ध्यान समझना। अब देखो, और यहां पे क्या होगा, ये क्लोरीन के 7 इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट सेल, और यहां पे पोटेशियम का एक इलेक्ट्रॉन आ गया, ठीक है। तो यहां पे क्या हुआ, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ, क्या हुआ, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन।
यही बनेगा आपका यदि आप नोटिस करेंगे, ठीक है। अब ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब सिंपल, यदि हम बात करें तो जब भी ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात आती है तो इलेक्ट्रॉन गेन होता है और इलेक्ट्रॉन क्या होता है, लॉस होता है। तो पोटेशियम ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन का लॉस किया, और सिंपल क्लोरीन ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन का जल्दी बताओ गेन कर लिया, उसका भी आउटर मोस्ट सेल कंप्लीट हो गया और पोटेशियम का भी आउटर मोस्ट सेल कंप्लीट हो गया। अब इस पे क्या आया देखो, इस तरीके से ये आपका सिंपल कंप्लीट हो गया, इस तरीके से बन गया, ठीक है। ये आपका इलेक्ट्रॉनिक डॉट स्ट्रक्चर बन गया। ये मैंने बता दिया सिंपल ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन, आप तो डायरेक्ट इसी स्ट्रक्चर को बोर्ड में बना के आना। अच्छा, अब आपको पता है जब ये कटायन है, देखो जिसपे पॉजिटिवली चार्ज उसे कटायन बोलते हैं और जिसपे निगेटिवली चार्ज होता है उसे एनायन बोलते हैं। ये पॉजिटिवली चार्ज, ये निगेटिवली चार्ज, और जब दो बॉन्ड, दो अपोजिटली चार्ज एटम के बीच में अट्रैक्शन होता है तो आपको पता है कौन सा बॉन्ड बनता है, बोलो। ये आपका जो बॉन्ड आता है ये आपका आता है आयनिक बॉन्ड। तो यहाँ पे याद रखना, पोटेशियम और क्लोरीन के बीच में या ए और बी के बीच में किस टाइप का बॉन्ड आ रहा है, वो आपका सिंपल आयनिक बॉन्ड आ रहा है, ठीक है। ये बात क्लियर बोलो। तो देखो आपको यहाँ पे दिख भी जाएगा, सिंपल ये लिखा हुआ है इस तरीके से। तो ध्यान से समझना, बहुत डिटेल में हमने सारी बातें आपको बता दी हैं, ठीक है। अब चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन और बहुत ही उम्दा तरीके का क्वेश्चन है, ध्यान से यहाँ पे इस क्वेश्चन को समझिएगा। आपको following table shows the position of five element A, B, C, D and E दे दिया मॉडर्न periodic table में। ये आपको ग्रुप नंबर दे दिए 13, 14, 15, 16 सब दे दिया। अब आपको आंसर बताना, ध्यान समझना। Answer the following giving reason which element is a metal with valency 2। हमें बताना यहाँ पे ऐसी कौन सी मेटल है जिसकी वैलेंसी क्या है, 2 है। तो ध्यान समझिएगा, जब हम वैलेंसी की बात कर रहे हैं, वैलेंसी 2 होगी तो देखो आप ग्रुप नंबर इसमें कितना है, 2 है, ठीक है। ग्रुप नंबर क्या है यहाँ पे, 2 है, ठीक है। अब जब ग्रुप नंबर 2 है तो आपको पता है इसके बैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, 2 ही होंगे, है ना। और आपको पता है जब बैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन आपके 1 से लेके 4 तक होते हैं तो उसकी वैलेंसी भी क्या होती है, वही होती है। तो सिंपल बैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 2 हैं, तब बैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन 2 हैं तो उसकी वैलेंसी भी क्या हो जाएगी, 2 हो जाएगी। तो आंसर इसका क्या है, पहले वाले का डी आंसर हो गया, सिंपल।
ठीक है, चलो अब यहाँ पे दूसरा लिखा which element is least reactive, कौन सा एलिमेंट है यहाँ पे जो लीस्ट रिएक्टिव है। देखो एलिमेंट वही रिएक्टिव, लीस्ट रिएक्टिव वो जिसका आउटर मोस्ट सेल कंप्लीट होगा, जिसमें आठ इलेक्ट्रॉन होंगे। यदि हम देखें, जैसे मान लो हम आठ इलेक्ट्रॉन देखें तो यहाँ पे होंगे ग्रुप नंबर एटीन में। कैसे होंगे देखो, यदि हम बात करें तो ग्रुप नंबर क्या होता है, टेन प्लस बैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे एटीन हो गया equal to ten plus valence electron, तो बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने आ गए, वो आपके आ गए सिंपल एट, तो आठ आ गए। आपको पता है हर, हर कोई एटम अपने बैलेंस सेल में आठ इलेक्ट्रॉन करना चाहता है, इसीलिए तो आप इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाते हो। तो ये क्या है आपकी वैसे भी एटीन है, ग्रुप एटीन है, और ये कैसी है, ये आपकी सिंपल नोबल गैसेस होती हैं। कैसी होती हैं, ग्रुप एटीन की जितनी भी कैसी होती है नोबल गैसेस, या इन्हीं को बोलते हैं हम इनर्ट गैस, जो कि हाईली स्टेबल होती है। कैसी होती है, हाईली स्टेबल होती है। Helium, xenon, krypton, argon, highly stable, हर कोई इन्हीं के फॉर्म में आना चाहता है। तो लीस्ट रिएक्टिव क्या हो जाएगा, सिंपल आपका सी हो जाएगा। अब लिखा हुआ है यहाँ पे simple, out of D and E which element has a smaller atomic radius, D और ई दे दिया। अब देखो आपको पता है जब आप periodic table में लेफ्ट टू राइट जाते हैं, कहां जाते हैं, लेफ्ट टू राइट, तो लेफ्ट टू राइट जाने पे आपको एक बात पता है कि साइज डिक्रीज करता है। क्यों डिक्रीज करता है साइज? क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करता था। क्योंकि आपको पता है मान लो एटम में एक एक, मान लो एक एक एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है तो एक एक इलेक्ट्रॉन भी बढ़ रहा है, और जब एक एक इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा तो एक एक प्रोटॉन भी बढ़ेगा, तो जब अब प्रोटॉन भी बढ़ रहे हैं इलेक्ट्रॉन भी बढ़ रहा है, तो अट्रैक्शन क्या बढ़ रहा है, न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट सेल में बढ़ रहा है, तो साइज क्या होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। सिंपल सी बात समझना। तो यहाँ पे अब आप देखोगे तो सबसे ज्यादा जो रेडियस होगी यहाँ पे तो किसकी होगी बोलो, डी की रेडियस ज्यादा होगी ई से, सिंपल। ठीक है, ये एटॉमिक रेडियस का ऑर्डर हो गया, मतलब डी आपकी डी की रेडियस ज्यादा होगी और ई की रेडियस क्या होगी, छोटी होगी। ठीक है, तो ई वाले की छोटी होगी, डी की रेडियस बड़ी होगी। तो ये भी आप समझ गए होंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आंसर दे दिया। तो याद रखना ई की रेडियस क्या होगी, छोटी होगी। तो ये आपको आंसर भी दिया हुआ, देखो मेरा भी सी आया था दूसरे का, पहले का डी आया, डी आ गया, और तीसरे का ई आ गया। ये भी आपको फॉर्म में सॉल्यूशन आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगा, तो डोंट वरी, टेंशन नहीं लेने का, कैसे लिखना वो आपको पता लग जाएगा। अब चलो लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, और बढ़िया क्वेश्चन भी है, बड़ा मजेदार। तो पहले ये बताओ, लास्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले यहां तक किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई चीज समझ नहीं आई हो तो आपको क्या करना है, सिंपल वीडियो को बार-बार देखना है, जब तक देखते रहना तब तक खत्म ना हो जाए, मतलब समझ ना आ जाए, तब तक देखना है। तो एक बात हमेशा याद रखना, मन के हारे हार और मन के जीते जीत। आप प्रैक्टिस करोगे, प्रैक्टिस करोगे, प्रैक्टिस करोगे, आपको चीजें समझ आने लगेगी। चलो अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखो यहाँ पे आपको सिंपल दे रखा है, यदि आप नोटिस करें तो आपको दे रहा है एक एलिमेंट है एक्स, है ना, जिसका एटॉमिक नंबर 17 है। देखो एक्स एलिमेंट है, एटॉमिक नंबर 17 है, तो आपको याद आना चाहिए सिंपल, इसी को बोलते हैं हम क्लोरीन, ठीक है। एटॉमिक नंबर 17 किसका होता है? क्लोरीन का होता है। अब देखो एलिमेंट वाई है, ठीक है, एटॉमिक नंबर होता है इसका 20, इसको बोलते हैं हम सिंपल कैल्शियम, ये कैल्शियम का एटॉमिक नंबर होता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे लिखा हुआ where in the periodic table are element X and Y placed, ठीक है भैया, एक्स और वाई कहाँ पे प्लेस किए जाएँगे periodic table में। तो ध्यान समझना, पहले का आंसर लिख रहा हूं अभी आपका। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक्स की, क्लोरीन की, एक्स यानी क्लोरीन, ठीक है। तो ध्यान समझना, जब मैं क्लोरीन लिख रहा हूं तो 17 एटॉमिक नंबर है, तो सबसे पहले मैं इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करता हूं, 2 8 7, ये इसका क्या हो गया, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब आपको पता है इसके आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, 7, और ग्रुप नंबर यदि निकालना है तो 3 या 3 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन रहते हैं, तब ग्रुप नंबर इलेक्ट कैसे निकालते हैं, 10 प्लस बैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, आउटर मोस्ट सेल इलेक्ट्रॉन बोलो या बैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलो, तो 7 है, तो ग्रुप नंबर हो जाएगा आपका सिंपल 10 प्लस 7, ये हो गया 17, ठीक है। अब देखो, अब हम यहाँ पे पीरियड नंबर बोले तो पीरियड नंबर कैसे निकालोगे, इलेक्ट कितनी सेल इलेक्ट्रॉन द्वारा फिल है, इलेक्ट्रॉन फिल्ड बाय सेल, उसी को क्या बोलते हैं, पीरियड नंबर। तो यहाँ पे कितने, 1 2 3, तो इसका पीरियड नंबर हो गया सिंपल 3, ठीक है। तो ग्रुप नंबर 17 है और इसका पीरियड 3 है। ये आपने पहले एलिमेंट के बारे में बता दिया, ठीक है। अब हम देखते हैं सिंपल बाई। तो हम बाई की बात करें, बाई का एटॉमिक नंबर कितना है, मतलब 20 है, मतलब कैल्शियम है। तो हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो क्या होगा, दो कॉमा आठ कॉमा आठ कॉमा दो, यही होगा। अब आपको पता है जब हम दो इलेक्ट, अब देखो दो है, ठीक है, तो इले-, यदि आउटर मोस्ट सेल में एक या दो इलेक्ट्रॉन रहते हैं तो उसका ग्रुप नंबर वही रहता है, तो इसका ग्रुप नंबर क्या हो जाएगा, 2 है तो 2 ही हो जाएगा ग्रुप नंबर। इसका पीरियड नंबर कितना होगा, कितनी सेल है, फील्ड इलेक्ट्रॉन था एक दो तीन चार, तो पीरियड नंबर भी इसका चार हो गया। तो आई होप आपको पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा बहुत ही अच्छे तरीके से। अब यहां पे दूसरा क्वेश्चन दे रहा है क्लासीफाई एक्स एंड वाई। यहां पे एक्स और वाई की बात करें एज मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड। एक्स क्या है, वाई क्या है, कि मेटल है कि नॉन मेटल है या मेटलॉइड है। तो यदि मैं बात करूं यहां पे, ध्यान समझना, जो एक्स है, एक्स का एटॉमिक नंबर 17 है, मतलब क्लोरीन है, ये सिंपल इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, गेन करता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, गेन करेगा, ठीक है, मतलब इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, ठीक है। तो ये जो होता है ये आपका सिंपल नॉन मेटल होता है। कैसा होता है, नॉन मेटल, ठीक है। इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी है। अब आपको पता है बाई जो है उसका एटॉमिक नंबर 20 है, वो कैल्शियम है। ये क्या करता है, इलेक्ट-, दो इलेक्ट्रॉन है ना इसके आउटर मोस्ट सेल में, दो आठ आठ दो, तो ये क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन का लॉस कर सकता है, ठीक है, मतलब दो इलेक्ट्रॉन का लॉस कर सकता है। तो सिंपल सी बात है, जब इलेक्ट्रॉन का लॉस करेगा तो इस पे इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर का होगा, तो ये क्या होगा, सिंपल मेटल होगी। क्या होगी, मेटल। तो आपकी बाई मेटल हो गई है, एक्स कैसा हो गया, नॉन मेटल हो गया, सिंपल, ठीक है। ये बात तो आपको पता लग गई। अब लिखा हुआ है यहां पे next, what will be the nature of oxide of element Y, identify the nature of bonding in the compound form. देखो यहां पे सिंपल, यदि मैं बात करूं तो कैल्शियम क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन का लॉस कर रहा है। ऑक्सीजन क्या करेगा, ऑक्साइड ही तो बनाना है, ठीक है, तो ऑक्साइड बनाना है, वो क्या करेगा, वो आपका सिंपल इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, तभी तो हो रहा है, है ना, ऑक्साइड तभी तो बन रहा है, उसने इलेक्ट्रॉन को गेन किया होगा। तो यहां पे जो बन रहा है आपका, वो क्या बन रहा है, सिंपल कैल्शियम ऑक्साइड बन रहा होगा। और जब कैल्शियम ऑक्साइड बन रहा है, ये बन गया, तो ये किस नेचर का होगा, ये आपका होता है सिंपल बेसिक नेचर का। कैसा होता है, बेसिक नेचर का। तो देखो यहां पे कैल्शियम ने इलेक्ट्रॉन का लॉस किया, ऑक्सीजन ने गेन किया, तो ये क्या है, सिंपल मेटल नॉन मेटल है। और जब मेटल और नॉन मेटल के बीच में बॉन्ड बनता है, मेटल एंड नॉन मेटल के बीच में बॉन्ड बनता है, ठीक है ना, तो क्या होता है, वो बॉन्ड बनता है आपका आयनिक बॉन्ड।
कैसा बनता है? आयनिक बॉन्ड आपका बनता है। तो आई होप आप इस बात को भी समझ गए होंगे बढ़िया तरीके से। अब हम नेक्स्ट चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, फोर्थ वाला पार्ट। तो draw the electron dot structure of the divalent halide. तो देखो हमें इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है, सिंपल। आप देखना कैल्शियम था, ठीक है, इसने दो इलेक्ट्रॉन का लॉस कर दिया, बहुत ध्यान समझना। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन दो आठ आठ, यही हो गया, ठीक है। आपको पता है क्योंकि कैल्शियम दो आठ आठ दो था और क्लोरीन का क्या था, दो आठ सात था, तो ये एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है। तो ऐसे क्लोरीन कैसे आएँगे, दो क्लोरीन आएँगे, तो सिंपल दो क्लोरीन आ रहे होंगे। देखो यहाँ पे क्लोरीन एक, एक दो तीन चार पांच छह, ये इसने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया, किसका, देखो सिंपल कैल्शियम वाले, ठीक है। यहां भी कैसा बनेगा, देखो क्लोरीन एक, ये आठ कर लिए, ये भी माइनस वन, ये भी माइनस वन, ठीक है। तो सी ए सी एल टू का फॉर्मेशन हो गया, और ये भी कैसा होगा, आयनिक होगा कंपाउंड, कैसा होगा, आयनिक। इस बात को ध्यान रख लीजिएगा। देखो ये आपको सिंपल सॉल्यूशन दे दिया गया इस तरीके से। हमने कैल्शियम लेके किया है, आप बाई टू लेके कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। आप इस तरीके से भी इसको लिख सकते हैं, मैं लिख देता हूं, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं सी ए प्लस टू और सी एल, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। एक बात ध्यान रखना, होल ट्वाइस, ठीक है। तो आई होप आपको यहां तक बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। ये आपको दे दिया गया है पूरा इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। इसी के साथ यदि हम बात करें तो ये टॉपिक होता है यहीं पे समाप्त। मैंने आपको सारी बातें बता दी हैं बहुत अच्छे से, हर चीज को मैंने समझा दिया है, इस बात को ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको यदि कहीं भी प्रॉब्लम आती है तो वीडियो को आप बार-बार देखिए, जब तक देखते रहिए तब तक कि क्लियर ना हो जाए। तो बच्चा पार्टी, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को समाप्त होने के बाद कमेंट अपना जरूर दें बच्चा पार्टी, ठीक है। और इस चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी भैया कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत और भी चीजें आने वाली है, चाहे वो केमिस्ट्री हो या फिजिक्स हो या बायो हो या मैथ्स हो, सब कुछ आने वाला है, तो डोंट वरी। मिलते हैं हम आपसे इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए thank you so much and tata bye bye, and comment करना ना भूलिएगा बच्चा पार्टी, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।